हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम JoSAA counselling schedule के बारे में बात करने वाले हैं। इस वीडियो में हम JoSAA counselling first round to fifth round, last payment, choice filling किस तरह से करते हैं, लास्ट सीट एक्सेप्टेंस फी हम कब तक रिफंड ले सकते हैं and all the important dates के बारे में बात करने वाले हैं। इसके अलावा जैक दिल्ली काउंसलिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आप ये दो वीडियो देख सकते हैं। JoSAA counselling 2024 की रजिस्ट्रेशन 10 जून शाम 5 PM से स्टार्ट हो चुकी है। जो स्टूडेंट्स AAT के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं और वो JoSAA counselling में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, उनके लिए रजिस्ट्रेशन विंडो 14 जून से स्टार्ट हो जाएगी, तब वो स्टूडेंट्स रजिस्टर कर सकते हैं। इसके अलावा JoSAA counselling का फॉर्म फिल करते टाइम आप सीट एक्सेप्टेंस फी भी पे कर सकते हैं। सीट एक्सेप्टेंस फी को आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम ही क्यों फिल करना चाहिए, इसकी बात मैं आगे लास्ट में करने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें। Pre payment of JoSAA seat acceptance fee start from 10 June onwards. इस PDF में एज सच मेंशन नहीं है कि JoSAA counselling का फॉर्म कब क्लोज होगा, लेकिन फॉर the safer side आप रजिस्ट्रेशन 18 जून से पहले यानी 17 जून तक कर दें। मैक्सिमम बच्चे registration on the last date करते हैं, जिस वजह से वेबसाइट पर हाई ट्रैफिक हो जाने की वजह से सर्वर डाउन हो जाता है और बहुत सारे बच्चे रजिस्ट्रेशन कर ही नहीं पाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन अवॉइड करने के लिए आप रजिस्ट्रेशन जितना हो सके उतना पहले कर दीजिए। रजिस्ट्रेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहां से रजिस्टर कर सकते हैं। Then 15 जून दोपहर 2 बजे display of mock seat allocation round 1 on the basis of 14 June. Then 17 June 2024 display of mock seat allocation result 2 on the basis of 16 June. Mock seat allocation का मतलब है इसमें आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी कि आपको चॉइस फिलिंग किस तरह से करनी है। ये बेसिकली उन स्टूडेंट्स के लिए प्रैक्टिस कराई जा रही है जो एंड टाइम पर चॉइस फिलिंग में कोई भी मिस्टेक ना कर दें। अगर आप चॉइस फिलिंग में इतनी सी भी गलती करते हैं तो आपको जो अच्छी सीट मिल सकती थी वो नहीं मिलेगी। ये फाइनल सीट अलॉटमेंट नहीं है। आप 17 जून 12:30 PM तक अपनी चॉइसेस को फिल करें और उसे लॉक कर दें। लॉक करने के बाद आप अपनी फिल्ड चॉइसेस को एडिट नहीं कर सकते हैं। 18 जून शाम 5 PM को सिस्टम ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। लॉक होने का मतलब है आप इसके बाद बिल्कुल भी एडिट नहीं कर सकते हैं। ये आपकी फाइनल चॉइस फिलिंग मानी जाएगी till the round 1। Then finally 20 June 10 AM को आपका राउंड 1 रिजल्ट आएगा, जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपको कोई सीट मिली है या फिर नहीं मिली है। आपको 20 जून से लेकर 24 जून तक बुलाया जाएगा। आपको जिस भी दिन बुलाया जाएगा आपको उस वेन्यू पर उस स्पेसिफिक टाइम पीरियड में वहां पर जाना है और अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कराने हैं। डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने के बाद आपको वो सीट मिल जाएगी। आपको फिजिकली वेन्यू पर जाकर अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई कराना है। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आपकी सीट इस केस में कैंसिल हो सकती है। तो आप वेरिफिकेशन में जाने से पहले अपने सारे डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर तैयार करें। अगर आप given day and given venue में स्पेसिफिक टाइम पर नहीं जाते हैं तो इस केस में भी आपकी सीट कैंसिल हो सकती है। आपको वेरिफिकेशन में जाने से पहले सीट एक्सेप्टेंस फी पे करनी है। यही वजह है, अगर आप सीट एक्सेप्टेंस फी अपनी रजिस्ट्रेशन के टाइम पर ही फिल कर देते हैं तो आपको उसे बाद में फिल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Then 27 June to 1 July second round start हो जाएगा। सेम वही प्रोसीजर है, पहले आपको सीट एक्सेप्टेंस फी पे करनी है, then आपको जिस भी वेन्यू पर बुलाया जाएगा आपको स्पेसिफिक टाइम पर वहां पर जाना है, अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई कराना है और वो आपको सीट मिल जाएगी। यही same procedure then further third, fourth, fifth round में चलता रहेगा। Then 28 June to 3 जुलाई में आपको अगर किसी भी वजह से अपनी सीट विड्रॉ करनी पड़ती है, यानी आप अपनी सीट कैंसिल करना चाहते हैं, तो आप इस टाइम पीरियड में वो काम कर सकते हैं। 28 जुलाई 10 AM से लेकर 3 जून 5 PM तक आप अपनी सीट विड्रॉ कैंसिल कर सकते हैं। Then July 4 to July 8 third round start हो जाएगा। इसमें सेम वही प्रोसीजर है, आपको सीट एक्सेप्टेंस फी पे करनी है एंड then document verify कराने के लिए अपने कॉलेज या आपको जिस भी वेन्यू पर बुलाया गया है वहां पर जाना है। अगर आप किसी भी वजह से अपनी सीट कैंसिल करना चाहते हैं या फिर अपनी सीट विड्रॉ करना चाहते हैं तो आप 5 जुलाई 10 AM से लेकर 9 जुलाई 5 PM तक अपनी सीट विड्रॉ या फिर कैंसिल कर सकते हैं। अगर आप इस टाइम पीरियड के बाद कराने की कोशिश करेंगे अपनी सीट विड्रॉ तो वो नहीं होगी। Then July 10 to July 15 round 4 start हो जाएगा। इसमें वही सेम प्रोसीजर फॉलो करना है। जुलाई 11 टू जुलाई 16 में अगर आप अपनी सीट विड्रॉ या फिर कैंसिल करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन फोर्थ राउंड के बाद आपको अपनी सीट विड्रॉ या फिर कैंसिल कराने का मौका नहीं मिलेगा। ये लास्ट चांस है जिसमें आप अपनी सीट विड्रॉ या कैंसिल करा सकते हैं। राउंड फोर्थ के बाद यानी फिफ्थ राउंड में या फिर स्पॉट राउंड में जो भी सीट आपको मिल जाएगी वही आपकी फाइनल सीट मानी जाएगी, उसमें कोई भी चेंजेस आप नहीं कर सकते हैं। Then July 17 to July 23 में आपका फिफ्थ राउंड स्टार्ट होगा, जिसे हम फाइनल राउंड कह सकते हैं। इसके बाद और कोई भी राउंड नहीं होगा। अगर कोई भी सीट बच जाती है तो वो स्पॉट राउंड में आएगी। फिफ्थ राउंड में भी आपको सेम वही प्रोसीजर फॉलो करना है, आपको अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करानी है, सीट एक्सेप्टेंस फी पे करनी है एंड then आपको वो सीट अलॉट हो जाएगी। फिफ्थ राउंड के बाद हमारी JoSAA counselling यहाँ फिनिश हो जाती है। अगर by the chance JoSAA counselling में कोई भी सीट रह जाती है या फिर कोई भी स्टूडेंट उन सीटों को नहीं लेता है तो ये सीट्स स्पॉट राउंड में चली जाएंगी, जिसकी इंफॉर्मेशन बाद में JoSAA counselling हमें दे सकता है। अब एक important point, first round to fourth round में जो आपको 2 से 3 दिन का एक गैप मिल रहा है, इन गैप में आप अपनी सीट कैंसिल या विड्रॉ कर सकते हैं। इसके बाद आपको कोई भी मौका नहीं मिलेगा, तो आप खास ध्यान रखें, अगर आप इसमें अपनी सीट विड्रॉ करना चाहते हैं तो आप इस टाइम पीरियड में कर सकते हैं। Then second most common doubt जो स्टूडेंट्स को आता है कि हम राउंड 1 के बाद अपनी चॉइसेस एडिट कर सकते हैं? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप सभी राउंड में अपनी चॉइसेस एडिट कर सकते हैं। राउंड 1 के बाद आपको राउंड 2 में अपनी चॉइसेस फिर से एडिट करने का मौका मिलेगा। Then round 3, round 4, round 5, आप इन सभी राउंड्स में अपनी चॉइसेस एडिट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको राउंड 1 में कोई सीट अलॉट हुई है और आपने अपनी सीट एक्सेप्टेंस फी भी पे कर दी है, लेकिन किसी वजह से आप वहां पर नहीं जा पाए हैं, तो आपको सेकेंड राउंड में बैठने का मौका मिलेगा और आपको फिर से सीट एक्सेप्टेंस फी पे नहीं करनी है। जो आपने फर्स्ट राउंड में सीट एक्सेप्टेंस फी पे की थी वो सेकंड राउंड में एडजस्ट हो जाएगी। इसी तरह से अगर आप किसी भी राउंड में नहीं जा पाते हैं तो वो आपकी सीट एक्सेप्टेंस फी आगे राउंड में एडजस्ट होती रहेगी। तो इस वीडियो में मैंने आपको josaa counselling schedule के बारे में सब कुछ बताने की कोशिश की है। Then next video में बात करने वाले हैं कि जैक एंड josaa counselling में वेरिफिकेशन के टाइम पर कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को लेके जाना है। इन डॉक्यूमेंट्स में अगर आप कोई भी मिस्टेक करते हैं तो आपकी सीरियसली सीट कैंसिल हो सकती है, जिसमें आपको आगे चल के प्रॉब्लम आ सकती है। इस चैनल पर आपको most genuine related college life and engineering and other informative content मिलेगा जो शायद किसी और चैनल पर ना मिले। तो इस चैनल को आप लाइक कीजिए, subscribe and share the video. और जोसा एंड जैक काउंसलिंग की मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप इसे भी चेकआउट कर सकते हैं।